हेलो दोस्तो आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल पर दोस्तो आज मैं आपके लिए आपके खिद्मत में एक और नए इंटरेस्टिम टॉपिक पर वीरो पेश्टने जा रहा हूँ तो प्लीज इस वीडियो को बिन स्क्रिप के लाश्ट देखना चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो के शुरुवात करते हैं दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे श्री सारंग पानी मंदीर के बारे में दोस्तो बेजिकली ये मंदीर दक्षिन भारत के एक राज्य तमिल नाडु के कुम्ब कोनम में ये स्थित है दोस्तो पौरवाने कथा के अनुसार जब पुर्थ्वी पे प्रला आया था तब भगवानश्र प्रह्मा जी ने भगवानश्र शिवजी को पूछा और कहा कि ये जीव सुष्टी की उत्पत्ती की शुरुवात करे तब भगवान श्रिशिव जी ने इस कुम कुनम को ही चुना था जहाँ पर पूछवी पर फिर से जीर सुष्टी पनप सकी थी दोस्तो ये कुम कुनम तमिल नाड़ों के थंजावर जिल्ले में स्थित एक खुबसरत मंदिरों का शहर भी माना जाता है जिसे City of Temple भी कहा जाता है दोस्तो इस सारंगपाने मंदिर में एक बारा मंजिला गोपुरों है जिसे राजा गोपुरों भी कहा जाता है दोस्तो ऐसा माना जाता है कि माता श्रिलक्षमी जी हजारो कमलों के साथ ओतराम राई तालाप से यहां आई थी दूस्तो ये मंदीर भगवान श्री विष् Dennis को समरतीच है दूस्तो इस मंदीर में राजा गोपुरों के अलावा अन्या पांच गोपुरों भी इस मंदीर प्रांगड एवां परिशर मिस्थीथ है दोस्तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरू कर देना चैनल पर नौए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना ताकि मेरे आने वाले एसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के नोट्रिफिकेशन्स आप तक नियमित अंतरा तक पहुंचती रहे तो थैंक यू